हेलो दोस्तों, वेलकम करता हूं मैं आपको आपके अपने YouTube channel civil engineer FBH में। तो दोस्तों, जो हमारी आज की वीडियो है ये दूसरी वीडियो है important points for civil engineers के बारे में। पहली वीडियो मैंने बनाई हुई है, उसका जो है लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहां जाके चेक कर सकते हैं। तो आज की वीडियो जो है, आज की वीडियो का पहला पॉइंट है मिनिमम थिकनेस ऑफ डीपीसी। आपको पता ही होगा जो हम प्लिंथ लेवल तक बनाते हैं तो उसके बाद हम प्लिंथ लेवल पे एक कंक्रीट डालते हैं, उसको हम डीपीसी कहते हैं, जिसका मतलब होता है डैम्प प्रूफ कोर्स। तो डैम्प प्रूफ कोर्स की मिनिमम जो थिकनेस होनी चाहिए वो होनी चाहिए 2.5 सेंटीमीटर या फिर 1 इंच। मतलब कि इससे कम हम डीपीसी नहीं डाल सकते। हमें हमेशा याद रखना चाहिए कि 2.5 सेंटीमीटर या 1 इंच से कम हम डीपीसी नहीं डाल सकते, 1 इंच से ज़्यादा डीपीसी ही हमें डालना होगा या फिर मिनिमम 1 इंच डालना होगा। तो आ जाते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट पॉइंट जो है हमारा वो है height of building per floor. जो भी हम बिल्डिंग बनाते हैं, फॉर एग्जांपल हमने यहाँ से प्लिंथ लेवल से स्टार्ट करेंगे, हम प्लिंथ लेवल से एक फ्लोर हमने बना दिया और इसके बाद दूसरा फ्लोर हमने बना दिया। ये एक फ्लोर की हाइट, पर फ्लोर की हाइट 3.15 से कम नहीं होनी चाहिए। मतलब कि हमें मिनिमम जो है 3.15 मीटर हर एक फ्लोर की हाइट रखनी होती है। मतलब इस फ्लोर की फिर, फिर हमें 3.15 रखनी पड़ेगी, या फिर इस तरह थोड़ा ज़्यादा भी ले सकते हैं, लेकिन 3.15 मीटर जो है ये हमें लेनी ही होती है height of building per floor.
Hello guys, sorry for interrupting you in between the video. जो civilguruji का कंस्ट्रक्शन ऑपरेटिंग प्रोसेस course है उसका वैलिडिटी अभी एक साल होने वाला है। न्यू ईयर के लिए ऑफर रखा है civilguruji ने, जो कि चौदह हज़ार आठ सौ सैंतालीस रुपये में आपको कोर्स मिलेगा और लाइफ टाइम की वैलिडिटी आपको मिलेगी और ज़िंदगी भर में आपको जब भी वो कोर्स यूज़ करना होगा उस टाइम आप यूज़ कर सकते हैं। आपको सर्टिफिकेशन हर एक सॉफ्टवेयर की मिल जाएगी। तो आप जाके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहाँ से इस कोर्स के लिए रजिस्टर करिए। सिर्फ न्यू ईयर के लिए ये कोर्स है। न्यू ईयर के बाद इसका रेट बहुत ज़्यादा ऊपर होने वाला है और आप उस टाइम पे पछताओगे कि हमने पहले क्यों नहीं ख़रीदा था। तो जाके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहाँ से कोर्स को परचेज़ कीजिए, जितना जल्दी हो सकता है उतना जल्दी।
अब हम तीसरा पॉइंट आ जाते हैं। तीसरा पॉइंट है minimum diameter of bars used in column. जो भी हम कॉलम बनाते हैं, कॉलम जो भी हम बनाते हैं, इसमें हम लॉन्गिट्यूडनल रीइंफोर्समेंट बार्स डालते हैं। लॉन्गिट्यूडनल रीइंफोर्समेंट बार्स हो गया अलोंग लेंथ जो हम रीइंफोर्समेंट बार्स डालते हैं। फॉर एग्जांपल ये मैं आपको इसका टॉप व्यू दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर एक बार डालेंगे, यहाँ पर 2 3 4। अब हमें ये जो है ये बार्स डालने होते हैं, ये हम 12 एम mm से छोटे नहीं डाल सकते, 12 एम mm से छोटे नहीं डाल सकते हैं। चाहे आप क्यों न घर की एक बिल्डिंग बना रहे हो, उसमें भी आपको 12 एम mm का सरिया डालना होगा कॉलम के केस में। कॉलम के केस में आप 12 एम mm से छोटा सरिया नहीं डाल सकते, चाहे आप क्यों न वन फ्लोर की बिल्डिंग बना रहे हैं, लेकिन कॉलम में आपको 12 एम mm का सरिया फिर भी डालना पड़ेगा। तो आ जाते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट होता है minimum diameter of bars used in slab. Slab में हम मिनिमम डायमीटर ऑफ बार्स कितने लगाएंगे, तो वो होता है 8 एम एम। मतलब कि अगर हमें ये, हमारे पास ये स्लैब है, स्लैब में हम ये जो है ये मेन बार्स है, मेन बार्स। अगर हमें स्लैब डालनी है, स्लैब अगर हमारे पास वन वे स्लैब है तो एक ही साइड से हम मेन बार्स डालेंगे। मेन बार्स जो है वो हमें कम से कम 8 एम एम वाले डालने होंगे, हम 6 एम एम के नहीं डाल सकते, 6 एम एम के हम मेन बार्स नहीं डाल सकते। लेकिन डिस्ट्रीब्यूशन बार्स अगर हमारे पास वन वे स्लैब है तो हम डिस्ट्रीब्यूशन बार्स 6 एम एम के डाल सकते हैं। ये प्रोविजन दिया गया है कि डिस्ट्रीब्यूशन बार्स हम 6 एम एम के डाल सकते हैं। लेकिन अगर हमारे पास अब टू वे स्लैब है, टू वे स्लैब है तो फिर हमें इस डायरेक्शन में भी 8 एम एम मिनिमम डालने हैं और इस डायरेक्शन में भी 8 एम एम सरिये मिनिमम डालने हैं। लेकिन one way, one way slab के केस में हम डिस्ट्रीब्यूशन बार्स जो है वो 6 एम एम के डाल सकते हैं, लेकिन मेन बार्स जो है वो छः आठ एम एम से कम के नहीं डालने हैं। नेक्स्ट आ जाते हैं हम। नेक्स्ट है मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है initial setting time of cement या ओपीसी। ओपीसी आपको पता ही होना चाहिए, सीमेंट जो हम ज़्यादातर यूज़ करते हैं वो हम ओपीसी यूज़ करते हैं, ordinary Portland cement. Ordinary Portland cement के लिए मिनिमम सेटिंग टाइम कितना होता है, तो मिनिमम सेटिंग टाइम जो है वो 30 मिनट्स का होता है। मतलब कि minimum setting, initial setting time क्या होता है मैं आपको बता दूं। ये अगर हमारे पास हमने एक सीमेंट पेस्ट, हम सीमेंट का ही बोलेंगे, सीमेंट अगर हमने बना दिया तो फिर हम एक नीडल से चेक करते हैं, नीडल से अगर इस पे इंप्रेशन पड़ गया तो वो, वो सेट नहीं हुआ है। अगर हमारे पास नीडल की व-, नीडल से जो है इस पे इंप्रेशन, इस पे उसकी जो है छाप नहीं पड़ेगी तो वो हो गया इनिशियल सेटिंग टाइम। अगर नहीं पड़ेगी तो वो कम से कम 30 मिनट्स का होता है। ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट के लिए इनिशियल सेटिंग टाइम 30 मिनट्स का होता है। और final setting time, final setting time जो है वो पूरा सेट हुआ होगा, पूरा सेट होने में 10 घंटे लगते हैं ऑर्डिनरी पोर्टलैंड सीमेंट को, या फिर 600 मिनट्स, 600 मिनट्स जो है final setting time of cement होता है। अब आ जाते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट पॉइंट जो है इंपॉर्टेंट पॉइंट है slope of staircase. Staircase जो हमारे पास होता है, स्टेयर केस हर एक घर में बनानी पड़ती है या हर एक बिल्डिंग में ज़रूरी होती है स्टेयर केस। स्टेयर केस जिससे हम एक फ्लोर से दूसरे फ्लोर को ट्रांजिशन कर सकते हैं। तो ये है एक फ्लोर से दूसरे फ्लोर। ये होती है स्टेयरकेस, इस पे हम फिर स्टेप्स बनाते हैं, ऐसे ऐसे स्टेप्स बनाए जाते हैं। तो ये हो गई स्टेयरकेस। तो इसका स्लोप जो होता है, स्लोप हो गया ये एंगल, ये एंगल जो होना चाहिए ये 25 डिग्री से 40 डिग्री तक हम रख सकते हैं, इससे ज़्यादा की एंगल यहाँ पर नहीं रख सकते हैं। ये स्लोप जो है वो 40 डिग्री से ज़्यादा नहीं रख सकते हैं, क्योंकि उसकी वजह से जो है ओल्ड पीपल है उनको प्रॉब्लम हो जाती है। इसीलिए जो मैक्सिमम स्लोप है वो 40 डिग्री का प्रोवाइड करना होता है। अब आ जाते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है लास्ट पॉइंट आज की वीडियो का, वो है एक्सपायरी डेट ऑफ सीमेंट। जो हमारे पास सीमेंट होता है वो कितनी देर तक हम यूज कर सकते हैं। तो सीमेंट जो होता है वो कम से कम हम तीन महीने तक यूज कर सकते हैं जब वो मैन्युफैक्चर हुआ है। अगर वो आज मैन्युफैक्चर हो जाएगा, फॉर एग्जांपल आज दिसंबर है, जनवरी फरवरी तक हम यूज कर सकते हैं, लेकिन फरवरी के बाद उसका जो है उसको हम यूज नहीं कर सकते हैं, वो एक्सपायर हो जाएगा। तो सीमेंट जो है उसकी एक्सपायरी डेट होती है तीन मंथ्स के लिए from the date of manufacturing, from the date of manufacturing. Manufacture जिस डेट को हुआ है उसके बाद हम तीन महीने तक उसको यूज़ कर सकते हैं। अगर तीन महीने से ज़्यादा हो गए हैं तो उसको हम यूज़ नहीं कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई है, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। और कल और एक वीडियो आ रही है पार्ट थ्री जो होगा, तो उसको भी ज़रूर देखिए। Thank you दोस्तों, thank you for watching the video.